COVID-19 एक नए वायरस के कारण होता है। यद्यपि हम हर दिन इस बीमारी के बारे में अधिक जान रहे हैं, फिर भी ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके बारे में हम अभी भी नहीं जानते हैं। लोगों का अज्ञात से डरना स्वाभाविक बात है। हालाँकि कभी-कभी हम अपने डर को अन्य लोगों के समूहों से जोड़ते हैं। इससे हो सकता है कि समूहों में भिन्न प्रकार का व्यवहार हो और उनके साथ भेदभाव किया जाए। उदाहरण के लिए, जिन लोगों को COVID-19 है और जो लोग COVID-19 संक्रमण से ठीक हो गए हों, स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं और अन्य सीमावर्ती कार्यकर्ताओं और यहाँ तक कि पूरे समूह और क्षेत्र खुद को भेदभाव का निशाना बना पा सकते हैं। COVID-19 का डर अक्सर मौजूदा पक्षपात को और भी बदतर बना देता है। यह इन लोगों और उनके परिवारों के लिए बहुत हानिकारक हो सकता है। इसका परिणाम ये भी हो सकता है कि लोग बीमारी के संकेत छुपाएँ या आवश्यकता होने पर मदद न मांगें। इससे वायरस फैलने की संभावना अधिक हो जाती है। मैरी एक समुदाय आधारित स्वास्थ्य कार्यकर्ता है। COVID-19 के बारे में बात करते समय वह भाषा के बारे में बहुत सावधानी से सोचकर उपयोग करती है। वह हमेशा वायरस को COVID-19 कहती है और बीमारी को एक विशिष्ट क्षेत्र या समूह के साथ जोड़ने से बचती है, जैसे कि इसे चीन वायरस कहना। COVID-19 के बारे में बात करते समय नकारात्मक भाषा का उपयोग करने से लोगों की चिंता बढ़ सकती है। मैरी मास्क पहनने, कम से कम दो मीटर की शारीरिक दूरी बनाए रखने और हाथ धोने की प्रभावशीलता पर जोर देती है। वह हमेशा लोगों को आश्वस्त करती है कि ज़्यादातर लोग COVID-19 बीमारी के बाद ठीक हो जाते हैं। इससे लोगों की आशंकाओं को शांत करने में सहायता मिलती है। करीम पास के गाँव में रहता है और एक जांच ने पुष्टि की है कि उसे COVID-19 है। गाँव के लोग उसके परिवार के साथ भेदभाव करने लगते हैं। मैरी गाँव के नेता से लोगों से नवीनतम आधिकारिक स्वास्थ्य सलाह के बारे में बात करने के लिए कहती है। जब वह करीम के परिवार के बारे में अफवाहें फैलाने वाले लोगों को सुनती है तो वह गलत जानकारी को चुनौती देती है। करीम घर पर ठीक हो जाता है और स्वस्थ होने पर वह और उसका परिवार बिना किसी भेदभाव के डर के अपने सामान्य जीवन में लौट आते हैं। सटीक जानकारी साझा करके और अफवाहों को मुकाबला करके मैरी ने पूरे समुदाय को एक साथ COVID-19 से लड़ने में मदद की।